नमस्कार, Avani Hindustani की तरफ से भारत माता की जय। आज मैंने कविता लिखी है और आपको Comment बॉक्स में बताना है कि ये कविता किस पर सटीक बैठती है। हाँ, मैं झूठा और राजनीति का भांड कहलाऊंगा, काम तो कुछ करूंगा नहीं, लेकिन एडवर्टाइज में आना नहीं भूलूंगा। मुफ्त 200 यूनिट फ्री की बिजली का ढकोसला देके तुम्हारा काटूंगा और जेहादियों को सिलाई मशीन घर घर पहुंचाऊंगा। मेरे ही पार्टी के हरामखोर नेता दंगे करवाएंगे और मैं उनको छत पर बम बनाने के सामान पहुंचाऊंगा। मेरे मोहल्ला क्लिनिक में कुत्तों को मुतवाऊंगा, लेकिन जब मेरी बीवी को कोरोना होगा तो प्राइवेट अस्पताल में इलाज करवाऊंगा। फर्जी राशन कार्ड पकड़े गए तो रोहिंग्या को घर घर जाके राशन पहुंचाऊंगा। अरे मैं तो इतना गिरा हुआ हूं कि अपनी बीवी और बेटी की लाश की भी राजनीति खेलूंगा। एक्टिंग में तो मैं बॉलीवुड को भी पीछे छोड़ दूंगा। अरे जनता में तो अन्ना का न्याय हुआ, तुम्हारा क्या होऊंगा। चखना और सोडा ऑनलाइन घर पर भिजवाऊंगा और तुम्हारी आने वाली पीढ़ी को ऐसे ही बर्बाद करूंगा। अरे कौन कहता है कि कोठे सिर्फ लखनऊ के मशहूर है, आओ कभी हवेली पे, मैं घुंघरू शेठ हूँ, नाच के मन बहलाऊंगा। ये कविता किस पर सटीक बैठती है आपको ये Comment बॉक्स में बताना है। और ये जिस कविता ये जिसके ऊपर लिखी गई है, 99% लोग समझ ही गए होंगे कि घुंघरू शेठ कौन है, पहली चीज़। दूसरा कि मैं जिस स्टेट के इस हरामखोर पर जिसके ऊपर मैंने ये कविता लिखी है घुंघरू शेठ पर, मैं उस जनता को बोलना चाहती हूँ कि नज़दीक का फ़ायदा देखने के चक्कर में दूर का नुकसान आप लोगों ने नहीं देखा है। बहुत जल्द आपको बहुत बड़ा अफसोस हो जाएगा इस गीदड़ को कुर्सी पर बिठाने का। भारत माता की जय।